टी हमें इंटीग्रेट करना है sin 2x और इंटू में है हमारे पास tan inverse sin x को, ठीक है। ये तो काफ़ी आसान है अगर आप इसको ऐसे लिख दोगे तो। इसे आई मान लो, ठीक है। जो नया आई आएगा हमारे पास वो उसमें मैं कुछ नया नहीं करूँगा, बस ये sin 2x को ना two sine x cos x लिख दूँगा, एक ही बात है। साइन एक्स इंटू में कॉस एक्स, ये साइन एक्स है, ठीक। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, एक्स dx, इससे फ़ायदा क्या होगा, अगर मैं साइन एक्स को टी मानता हूँ तो ये कॉस एक्स तो कट जाएगा, है कि नहीं, दिख रहा है सबको साफ साफ। Let sine x is equal to t, on differentiating both side हमें क्या मिलेगा, साइन एक्स का कॉस एक्स मिल जाएगा, एक्स का dx मिल जाएगा, is equal to T का डी टी मिल जाएगा। तो यहाँ से मुझे dx की वैल्यू क्या मिल रही है, कॉस एक्स को डिवाइड में ले आओ, मल्टीप्लाई में है तो कॉस एक्स ये मिलेगा, है कि नहीं। हमने कुछ लेट किया है, जो ये हमारा x is equal to zero से x is equal to pi by two है, ये भी चेंज हो जाएगा। तो क्या आएगा हमारे पास नया, नई क्या टी की वैल्यू क्या आएगी, at x is equal to zero पे टी की वैल्यू क्या आएगी बताओ, t is equal to put करो इसमें साइन ज़ीरो, क्योंकि एक्स ज़ीरो है हमारा, तो साइन ज़ीरो हमारा ज़ीरो होता है, तो टी इज इक्वल टू क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। और बात करते हैं at x is equal to upper limit क्या है, पाई बाय टू, इस पर टी की वैल्यू क्या आएगी, this implies t is equal to sine pi by two की वैल्यू क्या होती है, sine pi by two one होता है, तो टी हमारा वन के इक्वल आ गया, है ना। तो अब जो नया आई आएगा वो कुछ ऐसा आएगा, t is equal to zero से t is equal to one, और टू कॉन्स्टेंट है बाहर निकाल लो चाहो तो इसे, और यहाँ पे क्या बचा, साइन एक्स को हमने टी लेट किया है तो टी लिख लो इसको सीधा, ठीक है, टी और इंटू में कॉस एक्स, फिर tan inverse ब्रैकेट में साइन एक्स है जिसको हमने टी लेट किया है तो यहाँ पर टी लिख दिया मैंने, और dx की वैल्यू जो निकाली है हमने डी टी अपॉन में कॉस एक्स पुट कर दो, कॉस एक्स से कॉस एक्स कैंसिल हो गया, तो आई क्या आया हमारे पास, आई आ रहा है two integration of zero to one t into में tan inverse t d t, है ना। तो इसमें अब आप ये फॉर्मूला यूज़ कर लो और सॉल्व कर लो इसे। तो ये हमारा पहले क्या आता है हमारे पास, I L A T E, I L A T E ILATE, पहले इनवर्स आता है फिर अलजेब्रा आता है। तो ये हमारा यू होने वाला है, ये हमारा वी होने वाला है, फॉर्मूला ये रहा, अप्लाई कर लो। कुछ लोग उसको फर्स्ट बोलते हैं, सेकंड बोलते हैं, जैसा मन करे। फॉर्मूला ये रहा, अगर फर्स्ट बोलोगे तो फर्स्ट ये, तभी भी यही होगा यू हमारा, जो भी है कर लो सॉल्व। तो टू पहले क्या करना है हमें, you multiply में इंटीग्रेशन ऑफ वी, यू हमारा tan inverse टी है, तो tan inverse टी मल्टीप्लाई में integration of t d t minus integration bracket में डी ओवर में डी टी किसका, यू का, जो कि हमारे पास है tan inverse t फिर इंटीग्रेशन टी का डी टी के रिस्पेक्ट में, फिर bracket close D T free बड़ा वाला ब्रैकेट भी क्लोज कर दो, ठीक है। यहाँ तक पहुँच गए। अब इसे और सॉल्व कर लो, और लिमिट भी है हमारे पास ज़ीरो से वन, ये भी लिख लो। तो अगर इसको और सॉल्व करते हो तो क्या वैल्यू मिलेगी, टू, यहाँ पे क्या आएगा, इंटीग्रेशन ऑफ टी क्या होता है, टी स्क्वायर बाई टू होता है, तो T square by two into में ये tan inverse t minus integration differentiation of tan inverse t क्या आएगा हमारे पास, वन अपॉन में वन बाय टी स्क्वायर आएगा, है ना। और फिर इंटीग्रेशन ऑफ टी क्या आएगा हमारे पास, टी स्क्वायर बाय टू आएगा, और यहाँ पे डी टी, ठीक। और जो लिमिट है हमारी ज़ीरो से वन, वो बाद में पुट करेंगे, पहले इसे और सॉल्व कर लेते हैं। तो और सॉल्व करेंगे तो हमें आई की वैल्यू क्या मिलेगी, टू का टू, यहाँ पे क्या है T square by two into में tan inverse टी माइनस, यहाँ पे ये जो टू है डिवाइड में बाहर ही निकाल लो, तो यहाँ पे क्या है इंटीग्रेशन, देखो ऊपर क्या है टी स्क्वायर, नीचे क्या है वन प्लस टी स्क्वायर। तो हम क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन हम कर चुके हैं कई बार, नीचे वन प्लस टी स्क्वायर है ना, तो ऊपर भी वन दे दो, तो वन प्लस टी स्क्वायर आ गया, और माइनस भी वन करना पड़ेगा क्योंकि हमने प्लस वन किया है तो माइनस वन करना पड़ेगा। नीचे क्या है one plus T square D T, एक ही बात है, है कि नहीं, चाहो तो चेक कर लो। ये टू बाहर आ गया, बचा क्या हमारे पास ये, इसको मैंने लिखा है one plus T square minus one, one से वन कैंसिल कर दोगे तो टी स्क्वायर अपॉन में वन प्लस टी स्क्वायर आ जाएगा। जो नीचे था वो मैं ऊपर ले आया ताकि इसे मैं सेपरेट करके आसानी से आंसर निकाल सकूँ। तो ये भी बचा क्या है मेरे पास, आई की वैल्यू क्या आ रही है, I is equal to two, जगह कम है, T square by two tan inverse t minus, ठीक है, वन बाय टू, तो वन बाय टू इंटीग्रेशन इसको सेपरेट कर लो, one by one plus T square upon one plus T square separate कर लो, तो क्या आएगा हमारे पास, वन आ जाएगा यहाँ पे कैंसिल होके, और बचेगा यहाँ पे माइनस ये वन अपॉन में वन प्लस टी स्क्वायर, तो वन अपॉन में वन प्लस टी स्क्वायर और डी टी, ठीक है। अभी ये इंटीग्रेट करना आसान है, है कि नहीं, तो हमें लिमिट भी दे रखी है ज़ीरो से वन, वो भी लिख देता हूँ, बार बार लिखना पड़ रहा है। तो two T square by two tan inverse t minus one by two, integration of one क्या होता है टी के रिस्पेक्ट में टी होगा, और इंटीग्रेशन ऑफ ये क्या बन रहा है हमारे पास, ये बन रहा है वन अपॉन में A square plus x square का फॉर्म बन रहा है यहाँ पे, जो कि इक्वल होगा one by A tan inverse x by A, A हमारा वन होने वाला है, तो ये आ गया हमारे पास माइनस tan inverse टी।
और ये क्लोज कर दो और ब्रैकेट क्लोज, लिमिट ज़ीरो से वन। अब जहाँ पे भी टी हो वहाँ पे वन पहले पुट कर दो तो हमें क्या मिलेगा, टू, यहाँ पे वन पुट करोगे तो वन का whole square by two one ही वन ही होता है, तो डिवाइड में टू है तो डिवाइड में टू लिख दोगे। tan inverse टी की जगह पे वन पुट करना है तो वन पुट कर दिया, फिर माइनस यहाँ पे पुट करोगे टी की जगह पे वन, तो यहाँ पे वन मिल जाएगा, वन बाय टू इंटू में one minus tan inverse one, ठीक है। अब जहाँ पे भी टी हो वहाँ पे ज़ीरो पुट करोगे तो ये भी ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पे भी ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो, तो ये पूरा ज़ीरो हो जाएगा, तो माइनस ज़ीरो आ गया हमारे पास। इसे सॉल्व कर लोगे आराम से, टू, तो ये वैल्यू क्या आने वाली है हमारे पास, देखो one by two tan inverse one है, यहाँ पे क्या है minus one by two into one minus one by two और माइनस माइनस प्लस, तो plus one by two tan inverse one, तो यहाँ पे one by two tan inverse one, यहाँ पे भी प्लस में one by two tan inverse one, ये क्या हो गया हमारे पास one by two plus one by two one होता है, तो हमें tan inverse वन ही मिल जाएगा और माइनस का वन बाय टू, ठीक है। इसे सॉल्व कर लो बस। tan inverse वन क्या होता है हमारे पास, इसको मिल सकता हूँ टू इंटू में इक्वल टू में टू इंटू में tan inverse tan pi by four, एक ही बात है, माइनस वन बाय टू, ये एक एक स्टेप कर रहा हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे, ये कैंसिल हो गया। तो क्या बचा हमारे पास, टू इंटू में पाई बाय फोर, क्या आएगा हमारे पास, टू इंटू में pi by four pi by two होता है, और टू इंटू में वन बाय टू तो वन आएगा, और यहाँ पे माइनस भी है तो माइनस का वन आ गया, ये हमारा आंसर आ गया। ओके।